हाँ तो दोस्तों, आज मैं आपसे दो चीज़ों के बारे में बात करूंगा। पहली चीज़, आप में से बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चंस होते हैं कि हमारे प्रोडक्ट पे रिव्यूज़ नहीं आ रहे, रेटिंग्स नहीं आ रही, क्या कोई तरीका है रिव्यूज़ और रेटिंग बढ़ाने का? और दूसरी चीज़, एक बार पहली चीज़ ख़त्म कर लूँ उसके बाद दूसरी के बारे में आता हूँ। तो बात करते हैं रिव्यूज़ और रेटिंग्स की। आप लोग मुझसे पूछते हो क्या कोई तरीका है रिव्यूज़ और रेटिंग्स बढ़ाने का? कितनी बढ़ा लोगे, कितनी बढ़ा लोगे रिव्यूज़ और रेटिंग्स? अपने दोस्तों को बोल के ऑर्डर्स करवाओगे अपने ही प्रोडक्ट, तो उससे कितनी रेटिंग्स बढ़ जाएंगी आपकी? अगर आप 10 प्रोडक्ट भेजते हो, ये मैं बार बार बोलता आ रहा हूँ, तो 10 में से अगर आपका प्रोडक्ट बढ़िया है ना तो कोई एक या मैक्सिमम दो लोग ही रिव्यू करते हैं जो पॉजिटिव रिव्यू होते हैं। अगर आपके पास रिव्यूज़ नहीं आ रहे, रेटिंग्स नहीं आ रही या कम रिव्यू आ रहे हैं, तब भी वो बहुत बढ़िया बात है बजाय नेगेटिव रिव्यूज़ आने के। कोशिश करो कि नेगेटिव रिव्यू ना आए। पता है हम इंडियंस की मेंटेलिटी कैसी होती है, अगर हमें प्रोडक्ट अच्छा मिल जाएगा ना तो ठीक है यार, हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम रिव्यू करें। लेकिन अगर वहीं गलती से गलती से अगर ख़राब प्रोडक्ट निकल गया, प्रोडक्ट की क्वालिटी कस्टमर को पसंद नहीं आई, तो भाई साहब वो कहीं से भी टाइम निकाल लेगा। अपना कितना भी इंपॉर्टेंट काम हो, कितना भी अर्जेंट काम हो, वो छोड़ के पहले नेगेटिव रिव्यू करेगा कि पहले मैं इसको रिव्यू देता हूँ, इसने मेरे को ऐसा प्रोडक्ट भेज कैसे दिया। तो अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी सही रखो, रेटिंग्स पॉजिटिव में रखो। रेटिंग ना भी आए ना या पॉजिटिव रेटिंग कम आए तो कोई बात नहीं, नेगेटिव रेटिंग्स मत आने दो। तो अपने प्रोडक्ट को आप जैसे भेज रहे हो, अगर आप अपना प्रोडक्ट की क्वालिटी बढ़िया भेज रहे हो तो भेजते रहो, क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ मत करना। जब सेल्स बढ़ जाएगी ना तो रिव्यूज़ भी अपने आप आने लग जाएंगे, बजाय कम आए, लेकिन पॉजिटिव रिव्यूज़ आएंगे। पॉजिटिव रिव्यूज़ बहुत मायने रखते हैं आपके प्रोडक्ट की रेटिंग और आपके सेलर अकाउंट की रेटिंग को बढ़ाने में। तो ये तो था मेरी पहली बात का जवाब। अब शुरू करते हैं दूसरी चीज़ से। दोस्तों दूसरी चीज़ ये है कि आप में से बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन करते हैं, हमें कोई ऐसा प्रोडक्ट दे दो जिसमें बहुत अच्छा मार्जिन हो और हम पहले दिन से ही प्रॉफिट में आ जाएं और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे अपने प्रोडक्ट सेल करने लग जाएं। भैया Ecommerce business है, कोई हलवा नहीं है वो कि बनाया और खा लिया। Ecommerce business इतना आसान नहीं है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं Ecommerce business में। सबसे पहले अकाउंट बनाना, प्रोडक्ट लिस्ट करना, उन प्रोडक्ट को कैसे एडवर्टाइज करना है, ब्रांडेड प्रोडक्ट कैसे सेल करने हैं, नॉन ब्रांडेड प्रोडक्ट कैसे सेल करने हैं, यूनिक प्रोडक्ट लेके आना है, प्रोडक्ट पे रिसर्च करना है। आप में से बहुत सारे लोगों के तो पहले हफ्ते में ही अकाउंट सस्पेंड हो जाते हैं, क्योंकि पता ही नहीं होता ना कि ब्रांडेड प्रोडक्ट कब लगाना है, नॉन ब्रांडेड प्रोडक्ट कब लगाना है। तीन चार दिन लगाया, एक दो एक दो प्रोडक्ट की सेल आई, मेल आ गया कि अकाउंट सस्पेंड।
बस अब उसके बाद आप सेल कर ही नहीं सकते। तो पहले प्रॉपर नॉलेज लो अगर कोई बिजनेस शुरू करना जा रहे हो तो। किसी को सीखने में तीन महीने लगते हैं, किसी को छः महीने लगते हैं, किसी किसी को एक साल लग जाता है। समझ में आ रही है? हार्ड वर्क करते रहो। देखो हार्ड वर्क का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। फेलियर्स होते रहते हैं, नॉर्मल है, बिजनेस में फेलियर्स चलते रहते हैं, लेकिन उन फेलियर्स से सीखो। रातों रात सक्सेस किसी को नहीं मिलती, टाइम लगता है। बिजनेस करने जा रहे हो तुम लोग। तो दोस्तों समझ में आई मेरी बात? इन दो बातों के मैंने आपको जवाब दिए हैं। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में किसी और नए फ्रेश टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।